हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, two concentric circles of radius 5 centimetre and 3 centimetre, find the length of the chord of larger circle which touches the smaller circle. ये बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अब हम करते हैं इसको। इसके लिए हमें क्या है, दो सर्कल बनाने हैं। Concentric circles क्या होते हैं, मान लो हमारा एक सर्कल है और एक सर्कल के अंदर हमारा दूसरा सर्कल है, उनको बोलते हैं हम concentric circle, ठीक है। तो सबसे पहले हम एक छोटा सर्कल बनाते हैं, ठीक है। छोटा सर्कल बनाएंगे हम, जैसे ये हमारा सर्कल है, ये हमने बनाया एक छोटा सर्कल, ठीक है। अब हमने बड़ा सर्कल बनाना है तो हमने थोड़ा सा बड़ा वो लिया, ठीक है। अब हम सर्कल बनाएंगे। देखिए जब कभी भी आपको किसी फिगर में बगैर कॉम्पास के सर्कल बनाना हो तो पहले छोटा सर्कल बनाइए और उसी के करोस्पॉन्डिंग फिर थोड़ा बड़ा सर्कल बनाइए। अगर आपके साथ कोई ऐसा केस आ जाता है कि आपके पास एक ही सर्कल के ड्रॉ करने के लिए, तो एक को आप अपने आप से बना लीजिए। अब देखिए वो क्या कह रहा है, ध्यान से समझिए। Two concentric circle of radius 5 centimeter and 3 centimeter, find the length of the chord of larger circle which touches the smaller circle. यानी जो हमारे ये लार्जर सर्कल है इसकी कोई एक ऐसी कॉर्ड है जो कि स्मॉलर सर्कल को टच कर रही है, ठीक है। तो अब हम ड्रॉ करते हैं इसकी बड़े सर्कल की कॉर्ड को इस तरीके से कि वो छोटे सर्कल का टेंजेंट बन जाए। ये देखो ये बन गया। ये जो हमारी बड़ा सर्कल की ये जो ये है, मान लीजिए हमने इसको नाम दे दिया P एंड Q, तो हम कह सकते हैं कि पी क्यू एक कॉर्ड है किसके लिए, लार्जर सर्कल के लिए, और जो छोटे स्मॉलर सर्कल है उसके लिए पी क्यू क्या है, एक टेंजेंट है। सपोज कीजिए इसका सेंटर है O, क्या है O। अब देखिए अब हम इनको ज्वाइन करके देखते हैं, ये हमारा क्या हो गया, ठीक है। अब हमने इसको ज्वाइन कर लिया OP एंड OQ। अब वो क्या, अब हमें फाइंड आउट क्या करना है, find the length of the chord. अब हम इसकी लेंथ पी के जो कॉर्ड है जो कि छोटे स्मॉलर सर्कल के लिए टेंजेंट है उसकी लेंथ को फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम एक कंस्ट्रक्शन करेंगे, ठीक है, और हम इसका नाम दे देते हैं कोई भी, मान लीजिए हमने इसको नाम दे दिया आर, ठीक है। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, P R, P R Q, यानी पी क्यू फाइंड आउट करना है। तो हम उसको कैसे करेंगे, ध्यान से समझिए इस क्वेश्चन को, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसमें बहुत अच्छे से आपको ये अटेम्प्ट करना है। सबसे पहले इसको लिखना कैसे है देखिए, let us consider, let us consider two circles one with radius 3 centimeter and other with radius 5 centimeter. ठीक है, let PQ is a tangent, PQ is a chord for larger circle, larger circle which becomes, which is a tangent for, which is a tangent for smaller circle. ठीक है, ये चीज हमने लिख दी इसको। वी कैन सी, अब हमने क्या है, ठीक है, ये हो गया। तो अब हम कह सकते हैं कंस्ट्रक्शन करी हमने, कंस्ट्रक्शन करी हमने ज्वाइन, ज्वाइन ओ आर, ठीक है, विद सेंटर ओ, ये भी लिख दीजिए आप इसमें विद सेंटर ओ। यानी सबसे पहले हमने लिखा let us consider two circle, one with radius 3 centimetre and other with radius 5 centimetre with centre O. Let PQ is a chord for larger circle which is a tangent for smaller circle. यानी PQ हमारी एक कॉर्ड है जो कि लार्जर सर्कल के लिए कॉर्ड है और स्मॉलर सर्कल के लिए टेंजेंट है। उसके बाद हमने OR को ज्वाइन कर लिया। उसके बाद लिखेंगे हम according to theorem, according to theorem, according to theorem, ठीक है, क्या कहती है हमारी theorem, any tangent, any tangent drawn to a circle, drawn to a circle makes 90 degree angle with the radius of circle. ठीक है, हमारी थ्योरम क्या कहती है कि अगर कोई भी हम टेंजेंट ड्रॉ करते हैं, ठीक है, वो रेडियस के साथ 90 डिग्री का एंगल बनाती है। इट मींस, इट मींस इसका क्या मतलब हुआ, angle O R P, O R P is equal to angle O R Q is equal to 90 degree. इसका मतलब क्या हुआ कि ये भी हमारा 90 डिग्री है और ये भी 90 डिग्री है। Now OP is equal to OQ is equal to 5 centimeter because it is radius of larger circle. जो हमारा बड़ा सर्कल है उसके ये रेडियस हो गए ना, देखिए जो ये है, जो हमारा ओपी है और ओ क्यू है वो बड़े सर्कल के रेडियस हो गए, तो हम उसकी, उनकी जो लेंथ है वो कितनी दे रखी है हमें 5। And O R is equal to 3 centimetre because of, क्यों है, because it is a radius of smaller circle. ठीक है, अब जो हमारा ओ आर है वो क्या है, स्मॉलर सर्कल का, जो ओ आर है वो स्मॉलर सर्कल का रेडियस हो गया। ठीक है, तो ओ आर किसके इक्वल हुआ, 3 के इक्वल हुआ। ओ पी किसके इक्वल हुआ, 5 के इक्वल, ओ क्यू किसके इक्वल हुआ, 5 के इक्वल। तो अब हम कहेंगे इन एंग-, इन ट्रायंगल ओ पी आर, ठीक है, ओ पी आर, ठीक है, apply Pythagoras theorem, apply Pythagoras theorem. ठीक है, पाइथागोरस थ्योरम हमारी क्या कहती है, देखिए ओपी का square is equal to P R का स्क्वायर प्लस ओ आर का स्क्वायर। ठीक है, ओपी कितना है हमारा 5, 5 का square is equal to P R हमें नहीं पता, ओ आर कितना है 3 का स्क्वायर, फाइव फाइव ज़ा twenty five is equal to P R का स्क्वायर और थ्री इंटू थ्री नाइन हो गया। ठीक है, अब twenty five minus nine is equal to P R का square, sixteen is equal to P R का स्क्वायर। ठीक है, 16 को हम लिख सकते हैं 4 का square is equal to P R का स्क्वायर, जिससे क्या प्रूफ हुआ, ठीक है, P R is equal to 4। हमारा एक रिजल्ट क्या आ गया, P R is equal to 4। अब हम लिखेंगे, ठीक है, in triangle, in triangle O R Q, O R Q apply, apply Pythagoras, Pythagoras. ठीक है, तो ये क्या कहते हैं, ओ क्यू का स्क्वायर, ओ क्यू का square is equal to O R का स्क्वायर प्लस आर क्यू का स्क्वायर। ओ, ओ क्यू कितना है हमारा 5, 5 का square is equal to O R कितना है 3 प्लस आर क्यू हमें नहीं पता। 25 is equal to 16 plus R Q का स्क्वायर। 25 16 को इधर ले जाइए, आर क्यू का square, 9 is equal to R Q का स्क्वायर, 3 का square is equal to R Q का स्क्वायर, जिससे क्या पता चला R Q is equal to 3। तो हमारे पास क्या आ गया, आर क्यू 3 आ गया, पी आर 4 आ गया। Now P Q is equal to P R plus R Q, therefore P Q is equal to P R कितना है हमारा 4, सॉरी यहाँ पे ये 9 आएगा बच्चे, 9 9 16 4 एंड 4, ठीक है। तो पी आर कितना है हमारा 4 और आर क्यू भी कितना है 4, so 4 plus 4 is equal to 8। Therefore, therefore the length of, length of chord is 8 centimeter, ठीक है। इस तरीके से आपने क्वेश्चन को करना है। ये क्वेश्चन जब भी आता है बच्चे बिल्कुल भी इसको इस तरीके से नहीं करते, ठीक है। वो कुछ लिखते ही नहीं, वो बताते ही नहीं कि आप क्या ड्रॉ कर रहे हो, क्या आपने लिखा है, ठीक है। आपको ये पूरी एक्सप्लेनेशन देखनी, ए, लिख के दिखानी है, ठीक है। थ्योरम अच्छे से लिखनी है, हर एक चीज की एक्सप्लेनेशन देनी है, ठीक है। इसको हमने इस तरीके से किया है। अगर आप इसको इस तरीके से ना करके कंकरेंट ट्रायंगल्स प्रूव करके करना चाहें, उससे भी आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो, ठीक है, जिसमें ये कॉमन हो जाएगा, ये इक्वल हो जाएगा आउटर रेडियस, और ये हमारा 90 डिग्री हो जाएगा। उससे ये दोनों ट्रायंगल कॉन्करेंट प्रूव हो जाएंगे, उससे हम कहेंगे P R is equal to R Q, और उस तरीके से आप इस क्वेश्चन को भी कर सकते हो। Next question.